इकतीस जुलाई को नूंह में हुई हिंसा न जाने कितने परिवारों पर काल बनकर आई थी। जहां अब तक हिंसा में मरने वालों की संख्या छह है, वहीं घायलों की संख्या भी कुछ कम नहीं है। पुलिस जवान से लेकर आम इंसान तक कई लोग घायल थे। वहीं इसी हिंसा में घायल हुए होडल के DSP सज्जन सिंह का गुरुग्राम के निजी अस्पताल में इलाज चल रहा था। इलाज के दौरान डॉक्टर्स की माने तो उनकी एक आंख खराब हो चुकी है और ठीक होने के कम आसार हैं। अब गुरुग्राम के हॉकी खिलाड़ी DSP की इस बहादुरी के लिए उनके प्रमोशन की मांग उठा रहे हैं। उनका कहना है कि DSP सज्जन सिंह ने बहादुरी दिखाते हुए अपनी जान की परवाह न करते हुए हिम्मत के साथ उपद्रवियों के साथ दो दो हाथ किए, वो वाकई काबिले तारीफ है। लेकिन उनकी इस बहादुरी का इनाम सरकार को उनको देना चाहिए। इसलिए सभी खिलाड़ियों ने मांग की है कि DSP का प्रमोशन कर उनको प्रोत्साहन मिलना चाहिए।
एक बार अपना परिचय दे दीजिए।
मैं Phool Kumar, retired hockey coach, Nehru stadium Gurgaon से।
जी
मेरी यहाँ अट्ठाईस साल की जॉब है।
जी, आज आप DSP साहब से मिलने आए थे, क्या कारण है,
ऐसा है, हम पता लगा कि दुगड़ी में पता लेने आए और भगवान से प्रार्थना करते हैं उनकी आँख जल्दी ठीक।
क्या कुछ मांग है सरकार से आप,
सरकार से हमारी बहुत बड़ी मांग है। एक अच्छा अधिकारी घायल हुआ, आँख चली गई, उसका कम से कम दो प्रमोशन कंटिन्यू दी जाएं ताकि इस, इस चोट की भरपाई हो सके।
क्या इस बारे में कोई पत्र भी लिखा गया सरकार को?
पत्र तो नहीं लिखा, लेकिन कोशिश करेंगे हम पर आपके द्वारा बढ़िया तो पत्रकार ही पत्र पत्र होता है, पत्रकार ही पत्र भेजेगा। वो एक सबकी तरफ से, इन सभी खिलाड़ियों की तरफ से भी है और यहाँ शहर की तरफ जो भी खेल खेल से संबंधित है सब की तरफ से आप जो लिखोगे वो सबसे बड़ी वो।
जी
सर मेरा नाम राजकुमार है सर, मैं एक हॉकी खिलाड़ी हूँ। और
राजकुमार, आज यहाँ पर DSP सज्जन सिंह से मिलने आए थे, क्या वजह?
हाँ जी सर, हम इसलिए मिलने आए कि सर हमारे जो कोच साहब ने और हमारे भाई साहब ने हम बोला है कि इनका प्रमोशन किया जाए, क्योंकि एक जो हादसा था इकतीस तारीख को हुआ था, तो उनमें उनकी एक आंख जो है नहीं, मतलब चांस बहुत कम है। तो हम चाहते हैं कि भाई साहब हैं जो हॉकी से जुड़े हुए हैं हमारे साथ, तो हम चाहते हैं कि सरकार उनको प्रमोशन के लिए करे।
DSP सज्जन सिंह का आवास गुरुग्राम में है। आज उनके आवास पर हॉकी के कई खिलाड़ियों के साथ कोच और पूर्व कोच भी पहुंचे। एक सुर से मांग करते हुए उनका कहना है कि सरकार को पुलिस जवान के प्रोत्साहन के लिए ये करना चाहिए। उन्होंने आरोप लगाया कि सरकार का कोई नुमाइंदा अब तक मिलने के लिए किसी भी घायल से नहीं आया, जो बेहद शर्मनाक है।
आज ये हॉकी के खिलाड़ी मिलने आए हैं। ये जो सजन दलाल जो DSP साहब हैं, ये हॉकी के खिलाड़ी रहे हैं, अच्छे खिलाड़ी रहे हैं प्रदेश के और नेशनल लेवल पर खेले हैं। इकतीस तारीख जुलाई को जो नूह में जो हिंसा हुई, उसमें इस बहादुर ऑफिसर ने जो वहाँ की धार्मिक यात्रा जो थी उसकी रक्षा करते हुए, और मैं कहूँगा कि इन्होंने धार्मिक यात्रा के जो हमला हुआ उसकी रक्षा नहीं की, हमला वालों की भी रक्षा की। इन्होंने गोलियां नहीं चलाई और ख़ुद घायल हो गए और जो लगभग जो है वो आँख एक लेफ्ट साइड की जो आँख है वो जा चुकी है। तो हमारी सरकार से मांग है कि ऐसे बहादुर ऑफिसर को एक प्रमोशन दिया जाए और प्रमोशन देकर वो एक ऑफिसर का नहीं पूरी हरियाणा पुलिस फोर्स का हौसला बढ़ाएंगे, क्योंकि इतने गदर में इस तरह से एक जो हमला हुआ, जिस तरह से एक जानलेवा हमला था और वो वहाँ डटे रहे, लोगों की जान बचाई उन्होंने। और जब चोटिल होने के बाद भी आप सोचिए कि दो घंटे एक ढाई घंटे के बाद वो गुड़गांव पहुँचे हैं जब उनका इलाज शुरू हुआ है। वो चोटिल होने के बाद भी वहाँ लोगों की हेल्प करते रहे, वो अपनी चोट की परवाह उन्होंने नहीं की। ऐसे बहादुर ऑफिसर से आज हम सब मिलने आए थे और भगवान से प्रार्थना करेंगे कि जल्द उनकी आँख की रोशनी वापस, भगवान प्रार्थना है कि उनकी आँख की रो, रोशनी लौटाए। डॉक्टरों ने कहा है चांस कम है, लेकिन आशा है भगवान, शायद ऐसी प्रार्थना है कि उन पर मेहरबानी करेंगे, भगवान अपना आशीर्वाद देंगे। लेकिन ये सरकार से पुरजोर हमारी मांग है कि अभी तक तो घोषणा हो जानी चाहिए थी। एक अनिल इंस्पेक्टर है जिसे गोली लगी थी, कुछ और जवान हैं जिनको जो घायल हुए थे, इन सबको एक प्रमोशन दिया जाना चाहिए। DSP भाई को भी, सज्जन दलाल को प्रमोशन मिलना चाहिए, ताकि एक पुलिस सभी पुलिस फोर्स के जितने जवान और ऑफिसर हैं उनका हौसला अफजाई हो सके कि भाई मुश्किल घड़ी में वो डटे रहें चोटों के भी। इस ऐसे बहादुर ऑफिसर को हम सलाम करते हैं और आशा करते हैं भविष्य में सभी पुलिस वाले इसी तरह से बहादुरी से डटे रहेंगे दंगाइयों के सामने।
क्या कोई पत्र गृह मंत्री या डी जी पी पुलिस हरियाणा को दिया भी जाएगा?
देखिए, इसमें पत्थर डालने की तो कोई ज़रूरत ही नहीं होनी चाहिए थी। सरकार को, पूरे देश को पता है कि वहाँ पे क्या हुआ था, पुलिस के साथ वहाँ क्या हुआ, आम जनता के साथ वहाँ क्या हुआ। प्रदेश सरकार ने खुद इस पर अमल करना चाहिए, इसमें पत्थर डालने की तो कोई बात ही नहीं है। तो मैं तो यही कह रहा हूँ कि प्रमोशन का इस तरह की घोषणा उसी दिन या उसके एक दो दिन बाद हो जानी चाहिए थी सरकार की तरफ से, लेकिन अभी तक नहीं हुई है। या कोई, मैं तो इस बात पर भी हैरान हूँ कि इन घायलों से कोई मिलने नहीं आया सरकार का नुमाइंदा अभी, जैसे मैंने जानकारी मिली।
दरअसल डॉक्टर के अनुसार सज्जन सिंह के आंख के पास गहरी चोट लगी है, जिसके ठीक होने की उम्मीद कम जताई जा रही है, जिसको देखते हुए ही खिलाड़ियों ने मांग की है कि उनका प्रमोशन किया जाए। ऐसे में देखना होगा कि क्या सरकार नूह हिंसा में घायल DSP सज्जन सिंह को उनकी बहादुरी के लिए कोई इनाम देती है या नहीं। Bureau report, Punjab Kesari T V.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।